नमस्कार मित्रों, dlss ब्रेकिंग से एक बड़ी खबर आ रही है कि घर से बाहर न निकले नहीं तो हिरासत में ले लिया जाएगा। झारखंड की राजधानी रांची में हिंसा की घटना के बाद एक दिन प्रशासन ने लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने के लिए कहा है। प्रशासन ने ऐलान किया है कि जो लोग अपने घर से बाहर निकलेंगे उन्हें हिरासत में ले लिया जाएगा। बता दें, कल देश भर में कई हिस्सों में नमाज के बाद हिंसा भड़क उठी और सबसे ज्यादा बवाल रांची में देखने को मिला। हिंसा में दो लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल हो गए। एक और बड़ी खबर आ रही है कि कम उम्र के लड़के पत्थर बरसाते रहे हैं और हिंसा की तस्वीरें ये आप देख सकते हैं कि कई राज्यों में जुम्मे की नमाज के बाद जमकर हिंसा हुई। UP, झारखंड, बंगाल में जमकर उपद्रवियों ने उत्पात मचाया। रांची में सबसे ज्यादा बवाल हुआ। यहाँ दो लोगों की मौत हो गई और कई घायल है। वहीं UP में प्रयागराज, अटाला और नुरुल्ला रोड पर हिंसक भीड़ ने घरों के अंदर और छतों से पुलिस पर पत्थर फेंके। बीच बीच में पुलिस आंसू गैस के गोले छोड़ती और जवाब में उपद्रवी बम फोड़ रहे थे। कम उम्र में लड़के भी पत्थर फेंकते नजर आ रहे। और जो हिंसा हुई है, हिंसा के बाद कई शहरों में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई। शुक्रवार को जुम्मे की नमाज के बाद नारेबाजी की शक्ल में शुरू हुआ विरोध धीरे धीरे हिंसा में बदल गया। फिर पुलिस पर पत्थर फेंके गए, गाड़ियां तोड़ी गई, थाने और पुलिस के वाहनों में आग लगा दी गई। इसके बाद प्रशासन ने कई जगहों पर इंटरनेट सेवाएं बंद करने का ऐलान किया। कोलकाता के हावड़ा जिले में 13 जून सुबह 6 बजे तक इंटरनेट सेवाएं बंद रहेगी।